घर लाते ही करोड़पति बन जाओगे, जरूर लाएं। बहुत ही सुंदर वीडियो है, वीडियो का विषय बहुत ही सुंदर है। धनवान बनने के लिए, करोड़पति बनने के लिए कौन से वस्तु घर में रखें, तो इस वीडियो में आप अपना पूरा समय जरूर दीजिएगा। अगर आप जो हैं आज की यह वीडियो शुरू से लेकर आखिरी तक देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वास्तव में वस्तु रखने से हमारे घर में क्यों धन आते हैं, क्यों धन टिकते हैं, हम क्यों लखपति, करोड़पति और अरबपति बन जाते हैं। बहुत सारे जो वस्तु होती हैं, अलग अलग वस्तु में अलग अलग प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं, एनर्जी होती है। तो इस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। चलिए आप लोगों को बताना चाहूँगा कि धनवान बनने के लिए, करोड़पति बनने के लिए कौन सी वस्तु हमें घर में रखनी चाहिए। देखिए, हर वस्तु का अपना अलग अलग अपना अपना अलग अलग महत्व और प्रभाव होते हैं। जी हाँ, आपने ये बात बिल्कुल सही सुनी कि हर एक वस्तु का अलग अलग अपना अपना प्रभाव होता है। आपने जो घर में रखते हैं वो वस्तु का अपना अलग अलग प्रभाव होता है। ये भी मैं आप लोगों को उदाहरण देकर बताऊंगा। और इसमें ऊर्जा निहित होती है, एक प्रकार की एनर्जी होती है। जैसे वस्तु तीन प्रकार की होती है, पहला तांत्रिक वस्तु, दूसरा होता है सात्विक वस्तु और तीसरा होता है दैवी वस्तु। और ये जो वस्तु हैं हमें घर में क्यों रखनी चाहिए, इसके रखने से क्या हमें वास्तव में हमारे घर के धन में बढ़ोतरी होती है? तो बिल्कुल ही घर में धन में बढ़ोतरी होती है, माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसती है। जैसे कि तांत्रिक वस्तुएं के जो अंतर्गत में आते हैं, यहाँ पर आते हैं, यानी कि हत्था जोड़ी, शियार सिंगी, बिल्ली का जिर, इन्हें घर में रखने से धन में बरकत होती है, तेजी से हमारे घर में धन आने शुरू हो जाते हैं। अगर आप बिल्ली का जिर मिल जाए, अगर बिल्ली का जिर मिल जाए तो ये बहुत ही यानी कि धनवान बनाता है, बहुत ही मुश्किल से मिलता है, लेकिन अगर मिल जाए तो समझ लीजिए कि आपका करोड़पति बनना तय है। आपके घर में रखने से कभी भी धन की कमी नहीं होती। ये तांत्रिक वस्तुएं हैं। अब सात्विक वस्तुएं जानते हैं तो सात्विक वस्तु की तुलना में कौन कौन से आते हैं, ध्यान से सुनना। वीडियो बहुत ही सुंदर है, वीडियो का विषय बहुत सुंदर है। तो सात्विक वस्तुओं के श्रेणी में जो आते हैं वो हैं काला हल्दी। ध्यान से सुनना, काला हल्दी घर में रखने से तेजी से घर में धन की बढ़ोतरी होती है। इसके बाद है रत्ती के दाने, जिसे हम गुंजा भी बोलते हैं और कहीं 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 इसे रत्ती के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद आता है बांदा। बांदा कई प्रकार के होते हैं, आम के वृक्ष के बांदा, पीपल के वृक्ष, गूलर के वृक्ष के बांदे। तो इस प्रकार के जो बांदा कहे गए हैं ये सारे वस्तु सात्विक वस्तुओं की श्रेणी में आते हैं। इसके बाद दैवी वस्तु, दैविक अर्थात देवी देवताओं को समर्पित वस्तुएं, जैसे कि दक्षिणमुखी शंख। दक्षिणमुखी शंख आप अपने घर में रखते हैं तो धन की बढ़ोतरी होती है। कौड़ी के रखने से धन की बढ़ोतरी होती है। कमल गट्टे के रखने से इसे भी धन की बढ़ोतरी होती है, चुंबक की तरह खींचता है। ये सब देवी वस्तुएँ होती है। तो आप लोगों को ध्यान से यानी ध्यान रखने वाली वस्तु आपको सुनना है, ये जो हमने बता रहे हैं, ध्यान देना है। देखिए, हर वस्तु का प्रभाव एक नियत समय होता है, जैसे कि एक साल है, दो साल है, पाँच साल है, एक समय के बाद ज़रूर हमें बदलते रहना चाहिए। सही फल प्राप्त करने के लिए जैसे वस्तु हम, जैसे कि हम वस्त्र पहनते हैं तो उसे त्याग देते हैं, जब गंदा होता है बदल देते हैं, या फिर आप उनका धुलाई कर देते हैं, उसी प्रकार से वस्तु जो मैं बताऊंगा, इन वस्तुओं को भी एक नियमित समय पर हमें बदलते रहना चाहिए। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं धनवान बनने के लिए कौन सी वस्तु हमें घर में रखना चाहिए जिससे हमारे घर में तेज़ी से धन की बढ़ोतरी हो। देखिए, हमारे चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे परिवार के हिस्सा हैं। तो आज का वीडियो का जो विषय है बहुत ही सुंदर है, आप लोगों के हित के लिए है। यह जानकारी आज मैं आप लोगों को, आप ही लोगों के जन कल्याण के लिए, आप लोगों के आध्यात्मिक उन्नति के लिए बता रहा हूँ। वैसे तो आप लाखों रुपए खर्चा करेंगे, लेकिन इस प्रकार का ज्ञान आप लोगों को कोई भी व्यक्ति फ्री में नहीं बताने वाले। हमारा मकसद ही है जनहित एवं जन कल्याण करना। तो आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय नहीं लिखे तो ओम नमः शिवाय लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। और मैं आप सभी दर्शकों से हाथ जोड़कर कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप अपने तक सीमित मत रखना, इसे आगे ज़रूर शेयर कर देना। हो सकता है आपके एक शेयर किसी की ज़िंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। आइए अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो सर्वप्रथम आपको कौन सी सामग्री घर में रखनी है, तो आपको रखना है सुपारी। सुपारी को बस ऐसे ही नहीं रखना है, आपको करना क्या है, आपको सुपारी को लाल धागे में लपेट करके, जो लाल धागे हैं ये माता लक्ष्मी जी को समर्पित होते हैं। जितने भी लाल कलर हैं, लाल कलर के जितने भी धागे आते हैं, साड़ियाँ आती हैं, तो तांत्रिक वस्तुएं आते हैं, सात्विक वस्तुएं हैं, देवी दैविक वस्तु आते हैं। ये लक्ष्मी जी को अपने तरफ आकर्षित करने का काम करता है। और सुपारी का सीधा संबंध भगवान गणेश जी से होता है। जहाँ पर गणेश जी हैं वहाँ पर अर्थात जहाँ पर बुद्धि है, जहाँ पर ज्ञान है, वहाँ पर स्त्री अर्थात लक्ष्मी माता हैं, स्वतः ही खिंची चली आती हैं माता लक्ष्मी जी वहाँ। तो आपको सुपारी को लाल कलर के धा-, लाल कलर के धागे में पूरी तरीके से लपेटकर, सुपारी किसी भी हिस्से से नहीं दिखाना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसे पूजन स्थान में आपको पूजा घर में उत्तर दिशा की तरफ मुख करके आपको रखना है। यकीनन माने इस सुपारी के प्रभाव से आपके घर में अन्य धन की कमी कभी नहीं होगा, निरंतर आपके घर में धन बढ़ता रहेगा। ये पहला सात्विक वस्तु है, कोई भी यानी कि व्यक्ति इसे ला सकता है। फिर आती है हल्दी। हल्दी माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। हल्दी ज़रूर आप अपने घर में लेकर आएँ। हल्दी की जो गांठ होती है ज़रूर लेकर आएँ, साबुत हल्दी लेकर आएँ और इसमें लाल धागे को लपेटकर माता लक्ष्मी के चरणों के पास रख दें और फिर आप पूजा करें, माता के मंत्र का जाप करें और इसे धन के स्थान पर ले जाकर रख दें। कभी भी धन की कमी नहीं होगी। हल्दी के अनेक गुण बताए गए हैं। हल्दी में सभी देवी देवताओं का वास होता है। हालांकि ये एक देवी और औषधि गुण पाए जाते हैं हल्दी में। तो हल्दी माता लक्ष्मी के पास आपको लाल धागे में लपेट के रखना है। लाल धागा नहीं है तो आप चाहें तो लाल वस्त्र या फिर आप लाल चुनरी में भी लपेट लें। हो सकता है मौली धागा आपके पास हो या फिर आप बाजार से ला सकते हैं और इसे आप लपेट करके रख दें और आप इसे अगले दिन धन के स्थान पर रख दें या फिर उसी दिन आप कुछ देर के बाद रख दें तो धन खींचा चला आएगा, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। यानी कि आप ये उपाय जब करेंगे तो इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी जी कभी रुकने वाली नहीं है, दूसरी जगह है तो आपके घर आ जाएंगे और करोड़पति आप बन जाओगे। अगली चीज़ है इलायची और लौंग। इलायची और लौंग भी माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। आप क्या करें कि इलायची लौंग साबुत दो इलायची दो लौंग ले लें और आपको लाल धागे में लपेट करके बांध देना है और माता लक्ष्मी जी को आप समर्पित कर देना है और फिर बाद में इसे आप अपने धन के स्थान पर रख दें तो धन कभी भी खत्म नहीं होगा, चुंबक की तरह धन खींचा चलाएगा। जैसे ही माता लक्ष्मी जी के पास से आप ये इलायची और लौंग आप लाल धागे से लपेट करके आप उठाओगे तो आप आगे आगे माता लक्ष्मी जी पीछे पीछे, आप आगे आगे माता लक्ष्मी जी पीछे पीछे, यानी कि आपके घर में रहेंगे, नित्य निवास करेंगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। तो इस प्रकार से ये उपाय करें। हालांकि सुपारी और लाल धागे का अद्भुत प्रयोग जरूर कर लें, साथ ही हल्दी का भी प्रयोग कर लें। आप चाहें तो एक साथ भी कर सकते हैं। आप चाहें तो आप एक सुपारी ले लें, उसमें लाल धागा लपेट दें, कहीं से दिखना नहीं चाहिए। और आप चाहें तो एक यानी दो या पाँच यानी कि आप ले लें साबुत हल्दी, उसे भी आप लाल धागे से लपेट लें, लौंग इलायची को फिर लपेट लें और आप माता लक्ष्मी के पास सभी को रख दें और सभी को आप अपने धन के स्थान पर रख दें तो चुंबक की तरह पैसा खींचा चलाएगा, चुंबक की तरह माता लक्ष्मी खींची चली आएंगी आपके घर में, कभी भी धन की कमी होगी ही नहीं। मान के चलिए आप करोड़पति बन जाओगे, लखपति बन जाओगे, यहाँ तक कि अरबपति भी बनने में देर नहीं लगेगी। तो दोस्तों इस प्रकार से ये उपाय जरूर करें। आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर आप लिखेगा जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के बीच अधिक से अधिक शेयर करिएगा। जनहित एवं जन कल्याण के लिए शेयर जरूर कर दिया करें, इससे आपका ही भला होता है और लोगों का भी भला होता है। इसलिए वीडियो को जितना शेयर करेंगे उतना ही आपका और आपके परिवार का भला होगा। तो दोस्तों लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ध्यान से करिएगा दोस्तों। जय माँ लक्ष्मी।